हरे कृष्ण दोस्तों, कैसे हैं आप सब? Welcome to my channel. आज मैं बताने वाली हूँ कुछ खास बात, तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि कुछ लोगों की साधना और उपासना पूरी क्यों नहीं हो पाती? क्योंकि कुछ लोग, क्या होता है दोस्तों कि जब वो मनोकामना अपनी पूरी करवाना चाहते हैं अपने इष्ट से, अपने देवी या देवता से, किसी से भी भगवान से अपनी इच्छा को पूरी करवाना चाहते हैं, तो वो ये कहते हैं कि मैं अपनी इस इच्छा के लिए मैं 21 सोमवार व्रत रखूँगी, या 21 दिन तक मैं ये साधना करूँगी, या 31 दिन तक, या 51 दिन तक, अपनी अपनी श्रद्धा और भावना के अनुसार वो ये बात जो है वो रखते हैं भगवान के आगे। उसके बाद क्या है कि अगर ये बात रखते हैं, पहली चीज़ तो ये है कि आपको पूरी और श्रद्धा और विश्वास होना चाहिए। मान लीजिए कि आपकी मनोकामना या इच्छा कोई पूरी नहीं हो पा रही है तो उसमें आपका ही हित है। फिर सबसे बड़ी बात तो ये है दोस्तों कि आपके और आपके भगवान के बीच कोई कंडीशंस या कुछ आ, कोई एग्रीमेंट तो है नहीं कि मैं, आप मेरी ये इच्छा पूरी कर दीजिए, मैं इकतीस दिन तक, इक्यावन दिन तक, या इतने सोमवार तक, या इतने मंगलवार तक मैं आपकी ये पाठ करूँगी या ये मंत्र का जाप करूँगी। इसमें क्या है, एक तो पहली चीज़ तो यह है, ईश्वर जो है वो सब जानते हैं। इसमें आपकी स्वार्थ की भावना छुपी हुई है कि आप सिर्फ अपनी इच्छा पूरी करवाना चाहते हैं। उसके बाद 21 दिन तक या 21 सोमवार तक या जो भी आपने दिन चुना है, उसके बाद आप उस साधना को बंद कर देंगे। यानी कि आपकी इच्छा पूरी होने के बाद आपकी वो पूजा पाठ जो है, वो साधना जो कर रहे हैं आप अपनी मनोकामना के लिए, वो आपकी बंद हो जाएगी। इसीलिए तो आपने दिन चुने हैं कि मैं इतने दिन या इतने मंगलवार या इतने सोमवार। दोस्तों, भगवान इच्छा तो पूरी कर देते हैं, आपके हित में है या नहीं है आप ये मत सोचिए। आप पूरी भक्ति और श्रद्धा भाव के साथ आप भक्ति करते हैं, लेकिन आप दिन क्यों चुनते हैं? आप भगवान से प्रार्थना करके वो कंटिन्यूटी भी तो कर सकते हैं ना, आप प्रार्थना भी कर सकते हैं। आप स्वार्थ क्यों दिखाना चाहते हैं कि आप स्वार्थ के आ, की भावना आपकी इसमें छुपी होती है कि सिर्फ मैं इतने दिन तक या इतने मंत्रों का जाप ही करूँगी, या फिर जो है ये जो आप जो चुनते हैं ना कि मैं इतनी माला जाप करूँगी, उसके बाद उसके बाद क्या आप बंद कर देंगे? जब आपकी इच्छा पूरी हो जाएगी तो क्या वो आप उपासना और साधना बंद कर देंगे? दोस्तों, आप थोड़ा सोच के देखिए कि भगवान जो है ना हमारे हित में ही रहता हमेशा। आप कुछ मांगें या ना मांगें, जो हमारे लिए बेहतर होता है वो वही करते हैं। ऐसा नहीं है कि आप जो मांग रहे हैं वो आप जानते हैं कि वो हमारे लिए सही है कि नहीं है, वो सब जानते हैं। लेकिन आप जब आप चुनते हैं ना कि बस मैं इतने दिन तक के लिए मैं ये करूँगा या इतने रुपए का प्रसाद चढ़ाऊँगा, तो वो कोई ऐसी आपकी सच्ची भक्ति साबित नहीं होती दोस्तों। पहली चीज़ तो यह है कि मैं मानती हूँ कि आप सच्चे भक्त हो सकते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं ऐसा मत दिखाइए। बड़े मन से, बड़े श्रद्धा से, बड़े भाव से, बड़े प्रेम के साथ आप भगवान से अपना कनेक्शन रखिए और आप अपनी जो भी इच्छा है वो उनके साथ आप शेयर कीजिए।
दूसरी बात दोस्तों ये कहना चाहूँगी आपसे कि देखिए, कुछ लोग कुछ टाइम तक के लिए पूजा पाठ करते हैं, उसके बाद जब कुछ उनके साथ गड़बड़ हो जाती है, कोई दिक्कत आ गई, कोई कोई विपरीत समस्या आ गई या कुछ विपरीत समय आ गया, उसके बाद क्या होता है, उनका विश्वास उठ जाता है बड़ी जल्दी। उस दिन वो पूजा नहीं करते या उस दिन वो भगवान को याद नहीं करते। क्यों? क्योंकि वो विश्वास जो है ना, कहीं ना कहीं वो पक्का नहीं था, वो अटूट नहीं था, वो कच्चा था। पहली चीज़ तो ये कि आप जितनी भक्ति बढ़ाते जाएंगे तो उसके साथ साथ आपका विश्वास पक्का होगा। भक्ति अगर आप जितनी ज़्यादा बढ़ाएंगे उतना ही विश्वास आपका पक्का होता चला जाएगा, चाहे कोई भी परिस्थिति आ जाए। क्योंकि आप जानते हैं कि ठीक करने वाले तो बस एक ही हैं। दुनिया का कोई भी इंसान आपकी बिगड़ी परिस्थिति नहीं ठीक कर सकता, जबकि आप जानते हैं कि बनी हुई जो कोई भी बिगड़ी हुई समस्याएं हैं जो हमारे साथ हो रही हैं, ये कुछ ना कुछ विपरीत स्थिति के कारण हो भी जाती हैं, लेकिन ठीक करने वाला भी भगवान ही है। हम जब हार करके उसी को तो याद करते हैं। और फिर दोस्तों सबसे बड़ी बात ये भी देखी गई है कि जब भी आप कंटिन्यूटी में जब पूजा करते हैं तो आप बिल्कुल भी, आप कहते हैं ना कि हमें पूजा का फल नहीं मिला, आप बड़ा जल्दी विश्वास तोड़ देते हैं। पहली चीज़ तो है कि जब कंटिन्यूटी होनी चाहिए तो वो बिल्कुल कंटिन्यूटी होनी चाहिए। कभी भी ऐसा ना हो कि आपकी कोई भी पूजा या साधना, जो मंत्र जाप है, जो भी है, वो बीच में टूटे। आप जानते हैं दोस्तों कि जो नियम पूर्वक बिना क्रम तोड़े पढ़ने वाला जो स्टूडेंट होता है, विद्यार्थी होता है, वो भी प्रथम श्रेणी में पास हो जाता है, क्योंकि उसकी लगातार मेहनत होती है, उसकी लगातार जो लगन होती है ना, वो उस पढ़ाई में होती है। तो आप जानते हैं कि जो लगातार प्रयास करते रहते हैं, लगातार मेहनत करते रहते हैं, लगातार लगन से कोई काम करते रहते हैं, तो वो हमेशा क्या होते हैं, सफल हो जाते हैं हंड्रेड परसेंट। ठीक है दोस्तों, तो आप जानते हैं कि इसी तरह से अगर आप अपनी पूजा आराधना को कंटिन्यूटी रखेंगे, बीच में कभी भी तोड़ेंगे नहीं, कोई ऐसी स्थिति आ गई, आपकी तबीयत ठीक नहीं है, आप बीमार हो गए तो अलग बात है, लेकिन जितनी ज़्यादा आप क्रम से करेंगे, नियम से करेंगे, रोज़ करेंगे, उतनी भक्ति आपकी बढ़ती चली जाएगी। आपके जीवन से परेशानियां जो हैं वो कोसों दूर भाग जाएंगी। मुसीबतें भी आपके पास आने से डरेंगी। क्यों? क्योंकि आपके पास एक, आपका आसपास एक ऑरा ऐसा बन जाएगा जिससे कोई भी नेगेटिविटी आपके ऊपर हावी नहीं होगी, कोई परेशानी आपके ऊपर ज़्यादा हावी नहीं होगी। थोड़ी बहुत तो कहते हैं टूट फूट सी तो चलती रहती है जीवन में, लेकिन वो कब इतनी जल्दी ख़त्म हो जाएगी या चली जाएगी आपको पता भी नहीं चलेगा, यानी कि छू के जैसे चली गई हो। तो दोस्तों नियम पक्का बनाइए, कोई भी उपासना कर रहे हैं नित्य नियम से करिए, बिल्कुल श्रद्धा और भाव के साथ कीजिए, कोई स्वार्थ सिद्ध ना हो आपका, यानी कि कोई स्वार्थ की भावना ना हो। भगवान से ये सोचिए कि आप वो हमारे ही हैं, वो हमारे हित में सब जानते हैं। बस एक ये मत सोचिए कि जी इतने का प्रसाद चढ़ा दूंगी या इतने के, वो तो आपका भाव है, मैं मानती हूँ, लेकिन मैं चाहती हूँ कि आपकी भक्ति ना और अपर लेवल पे जाए, जिसमें कोई स्वार्थ ना हो, क्योंकि जानते हैं ना भगवान जो आपके लिए सबसे ज़्यादा हित में है।
सबसे ज़्यादा जो आपके लिए बेहतर है वो वही करेंगे, जितनी आपकी भक्ति बढ़ती चली जाएगी दोस्तों। तो मेरा कहने का मतलब यही है कि जितना आप दिल से, मन से, प्रेम से भगवान को याद करेंगे, प्रार्थना करेंगे, कोई इच्छा रखेंगे, मनोकामना पूरी करने के लिए याद करेंगे, जो भी है वो आपकी ज़रूर सुनेंगे। बस आपके मन में श्रद्धा, भाव, विश्वास, प्रेम, ये चीज़ें ज़रूर होनी चाहिए दोस्तों। आज का वीडियो यहीं तक। अगर अच्छा लगा हो दोस्तों तो लाइक, सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और इसी तरह की मैं और भी जानकारियाँ लेती आऊँगी आपके पास, शेयर करूँगी मैं आपके साथ। तो जो भी नॉलेज है वो आपको देती रहूँगी। Thanks for watching.